दोस्तों, वैसे तो गंजापन, बाल्डनेस या हेयर लॉस हर व्यक्ति को परेशान करता है, चाहे वो महिला हो या पुरुष। लेकिन महिलाओं के अंदर हेयर लॉस या बाल्डनेस बहुत परेशान करने वाली, बहुत तंग करने वाली होती है। वो इसे अपनी सेल्फ एस्टीम के साथ जोड़कर देखती हैं और जब महिलाओं में हेयर लॉस होता है या वो गंजेपन का शिकार होती हैं तो उनके मन के ऊपर इस बात का गहरा असर आता है कि उनके बाल कम होते जा रहे हैं। दोस्तों, आज का वीडियो इसी विषय पर हम जानेंगे उन पांच तरीकों के बारे में जो महिलाओं में हेयर लॉस को ठीक कर सकता है, बाल्डनेस को ठीक कर सकता है। दोस्तों, एक स्टडी के अनुसार 50% महिलाएं 50 साल की उम्र आते आते हेयर लॉस का या बाल्डनेस का शिकार हो जाती हैं। दोस्तों, इतनी बड़ी संख्या के अंदर महिलाओं का बाल होना या गंजेपन का शिकार होना या हेयर लॉस होना या बालों की कमी होना चिंता का विषय हो सकता है। दोस्तों, इसके बहुत सारे कारण हैं, मैंने अलग-अलग वीडियोस में उन कारणों के बारे में चर्चा की है। वो जेनेटिक भी हो सकते हैं, हार्मोनल भी हो सकते हैं, स्ट्रेस इंड्यूस भी हो सकते हैं, हमारी आदतों से संबंधित भी हो सकते हैं और किसी अन्य बीमारी के प्रभाव के कारण भी हो सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इन पांच तरीकों के बारे में जो महिलाओं के अंदर बाल्डनेस को कम करते हैं, बाल्डनेस को ठीक करते हैं। सबसे पहला तरीका है मेडिसिन्स। दोस्तों, जैसे हमने पुरुषों के बारे में बात की थी, उसी तरह से महिलाओं के बारे में भी कुछ मेडिसिन्स ऐसी होती हैं जो हेयर लॉस को कम करने में काम करती हैं। दोस्तों, एफडीए द्वारा अप्रूव्ड मेडिसिन जो महिलाओं में लोकल एप्लीकेशन के लिए दी जा सकती है वो है मिनोक्सिडिल। ये 2% और 5% की स्ट्रेंथ में दी जा सकती है। इसे लोकली अप्लाई किया जा सकता है, लेकिन इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। दोस्तों, कुछ महिलाओं में इसके इस्तेमाल से हिर्सुटिज्म या हाइपरट्राइकोसिस, जिसे अतिरोमता यानी बाल ज़्यादा आने की बीमारी कहते हैं, वो हो सकता है, जिससे महिलाओं में फेशियल हेयर आ सकते हैं, चेहरे पे उनके बाल आ सकते हैं। दोस्तों, मिनोक्सिडिल के अलावा कुछ हर्बल एक्सट्रैक्ट्स भी ऐसे हैं जिनका कोई दुष्प्रभाव नहीं होता, लेकिन ये बालों के लिए बहुत अच्छे माने जाते हैं और हेयर लॉस को कम करने में महिलाओं में काफ़ी कारगर साबित होते हैं। दूसरा तरीका जो महिलाओं के अंदर हेयर लॉस को कम कर सकता है वो है पीआरपी ट्रीटमेंट। पीआरपी आज का एक आधुनिक ट्रीटमेंट है, एक प्रोसीजर है जिसके जरिए हम बालों को मोटा कर सकते हैं, झड़ने से रोक सकते हैं, बालों की क्वालिटी इंप्रूव कर सकते हैं, बाल्डनेस को कम कर सकते हैं और बालों के अंदर जो डेंसिटी कम होती जा रही है, जो स्कैल्प के अंदर छिदापन नज़र आ रहा है, उसको भी हम भर सकते हैं। दोस्तों, पीआरपी का अर्थ है प्लेटलेट रिच प्लाज्मा थेरेपी। बड़ी कॉमन थेरेपी है। हेयर के अलावा इसे आजकल कॉस्मेटिक प्रोसीजर के अंदर, प्लास्टिक सर्जरी के अंदर या डेंटल प्रोसीजर के अंदर भी इस्तेमाल किया जाता है। पीआरपी के साथ साथ जो तीसरा तरीका है बालों को रिपेयर करने का, बालों को ग्रोथ देने का, हेयर लॉस से बचाने का, वो है एच आर पी।
यानी hair repair and protective therapy. दोस्तों, इस थेरेपी के अंदर हर्बल्स एक्सट्रैक्ट्स की क्रीम बनाते हैं और उन क्रीम्स को बालों के अंदर अप्लाई करते हैं, उनसे बालों में मसाज की जाती है, उसके बाद स्टीम दी जाती है और एक्यूप्रेशर से बालों के पॉइंट्स को स्टिमुलेट किया जाता है। ये एक ऐसा प्रोसीजर है जिससे बालों की रिपेयर होती है, क्यूटिकल रिपेयर होती है, बालों को स्ट्रेंथ मिलती है, कॉर्टेक्स को स्ट्रेंथ मिलती है, बालों में कोई फंगस लगी है वो दूर होती है, स्प्लिट एंड खत्म होते हैं और बालों को प्रॉपर मॉइस्चराइजेशन मिलने की वजह से बालों की क्वालिटी अच्छी होती है। जब बालों को मसाज दिया जाता है और एक्यूप्रेशर किया जाता है तो उनके अंदर खून का बहाव बढ़ जाता है, जिससे बालों की ग्रोथ अच्छी होती है। दोस्तों, इसके अलावा दो तरीके और हैं जो महिलाओं के अंदर बड़े कारगर साबित हुए हैं। चौथा तरीका हेयर ट्रांसप्लांट। जी हाँ दोस्तों, जब बालों की जड़ें खत्म हो जाती हैं, हमारे पास कोई विकल्प नहीं बचता, दवाई या अन्य प्रोसीजर काम नहीं करते, तब हमें हेयर ट्रांसप्लांट सर्जरी का सहारा लेना पड़ता है। आप सब जानते हैं ये दो प्रकार की होती है, एफ यू टी और एफ यू ई। आजकल ज़्यादातर एफ यू ई प्रचलन में है, इसी के द्वारा हम लोग आजकल ट्रांसप्लांट करते हैं। डोनर एरिया से सिंगल सिंगल बाल निकालकर रिसिपिएंट एरिया में ग्राफ्ट कर दिया जाता है, रोप दिया जाता है, जो समय के साथ साथ बढ़ना शुरू हो जाता है और पेशेंट की बाल्डनेस को कम करने में काम करता है। दोस्तों, जो सबसे अंतिम पांचवा तरीका है वो बहुत बढ़िया है, बहुत इफेक्टिव है, जिसके अंदर एक्सपेंस भी कम आता है, डेंसिटी भी पेशेंट को प्रॉपर मिलती है। इसे हेयर पैच या हेयर फिक्सिंग कहा जाता है। दोस्तों, ये एक नॉन सर्जिकल प्रोसीजर है जिसके अंदर सर्जरी का सहारा नहीं लिया जाता। आर्टिफिशियल कैप्स होती हैं, उनके ऊपर बालों को गूंथ दिया जाता है और पेशेंट के बाल्डनेस के हिसाब से इसको डिज़ाइन किया जाता है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी की ये हेयर पैच, हेयर पीसेस या हेयर फिक्सिंग उपलब्ध होती है, जिसे बहुत ही अच्छे ग्लू के साथ पेशेंट की स्किन के साथ या टेप और क्लिप के साथ पेशेंट की स्किन के साथ बालों के साथ लगाया जाता है। दोस्तों, हेयर पैच, हेयर विग बहुत ही अच्छा तरीका है फीमेल बाल्डनेस को ठीक करने के लिए। तो दोस्तों, ये पांच तरीके हैं जो फीमेल टाइप हेयर लॉस या फीमेल बाल्डनेस एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका को ठीक करने में मदद करती हैं। सबसे पहला मेडिसिन, दूसरा पीआरपी, तीसरा एचआरपी, चौथा हेयर ट्रांसप्लांट और पांचवा हेयर पैच। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगा। अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो सब तक पहुंचे, आपके जानकार भी समझ पाए कि महिलाओं के गंजेपन को किस तरह से ठीक कर सकते हैं, तो ये वीडियो उनके साथ शेयर अवश्य करें। दोस्तों, जिस विषय पर आप चाहते हैं मैं आपके लिए वीडियो बनाऊं, उसे आप कमेंट बॉक्स में लिखें और आप तक हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे, इसके लिए नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।